है कि क ω्य गई विलकम लॉव फियु इंध जए सेकंद लेक्शन औफ फोर्स फ्वोर्स अाज जो लेखने वाले ये वह सेंटलों और अहरं फोर्स के बारे में देखा कटा बैलेंश बारे कि अगर कोई बाडी रेस्ट में तो रहे कि अकर मोशन में तो मोशन में रहेगी जब तक उससे कोई बाडी पे एक्स्टरनल फोर्स ना लगाई जाए उसी लोग को हम लॉप इनर्ची अभी कहते हैं ठीक है तो आज हम देखेंगे वह सेकंड लॉप मोशन से स्टार्ट करते ह है तो देखे सेकंड लॉप मोशन कहता है जिल से हम जो पढ़ेंगे वह पढ़ेंगे एफ इस को स्टों में लेकिन इसका रियल मीनिंग कहा है कहां से यह पाउनूला आता है ठीक है तो अब हम देखने वाले हैं हूँ यह देखेंगे कि पोर्स इस डार्टी to the momentum by time ठीक है तो कहने का मतलब ये है कि the rate of change of momentum is directly proportional to the force applied अगर मेरा कहने का मतलब है कि momentum क्या है तो पहले ये भी जान लें momentum क्या है अगर कोई body के पास mass है और किसी body के पास velocity भी है अगर कोई इसके पास momentum obvious होगा उसके पास momentum obvious होगा उसके mass और velocity से हम उसके momentum को calculate करते हैं मांगे चलिएगी अगर कोई body यहां पर A है जिसके पास mass है और वो V velocity से चल रहा है और चलते चलते वो यहां तक पहुचा ठीक है इसके पास भी होगा इसके पास ही velocity होगी जो यह पहली velocity है इसको कहते है initial velocity और जो यह पहुच गई तो इसकी velocity final हो गई इस body का momentum क्या होगा M U इस body का momentum क्या होगा M V final momentum और initial momentum अब हम आते हैं थोड़ा सा F is equals to rate of change of momentum by time तो momentum क्या लिख सकते है M V minus M U by time changing ठीक है अब हां देखेंगे M common ले सकते है M common लेके इसको लिख सकते है V minus U by T अब अगर आप यह formula देखेंगे V minus U by T को तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं A आप लोग पहले भी पढ़े होंगे A is equals to rate of change of velocity by time तो अब हम इसको लिखेंगे F is equals to M A यह deduce हुआ Newton's second law of motion तो यह कहां से आता है the rate of change of momentum is directly proportional to the force of light F is equals to delta P by delta T momentum force को change करने से momentum में change आ रहा है और जैसे जैसे हम time बढ़ाएंगे force उस पर लगना कम हो जाएगा जैसे कि मांगे चले कोई baller है और वो catch कर रहा है तो वो क्या करता है अपने हाथ को नीचे के तरफ लाता है जिससे कि उस body पर जो momentum है वो उसका time बढ़ाता है time बढ़ाने से क्या होता है time बढ़ाने से उसका momentum कम उस body पर जो force लग रही होती व और उसके बाद अगर F inversely proportional है 1 by delta T के मतलब ऐसे time बढ़ाऊगे वैसे वैसे force कम हो जाएगा ठीक है I hope so आपको clear होगा momentum और कैसे आया है F is equals to M A actually F is equals to M A नहीं होता है actually में क्या होता है F is equals to delta P by delta T P denotes for momentum which is P is equals to M V मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर कोई body है जैसे truck है उसका momentum जादा होगा क्योंकि उसकी mass जादा है ठीक है एक cycle है एक car है जिसका momentum कम होगा क्योंकि उसकी mass कम है अब कोई body के पास mass same हो mass same हो लेकिन ये 10 meter per second से चल रही है और ये 100 meter per second से चल रही है तो इसकी momentum क्या हो जाएगा जादा हो जाएगी ठीक है तो ये भी आप ध्यान रखेगा momentum depend करती है mass और velocity दोनों पे ठीक है तो कहने का मतलब ये है मेरा कि first law हमें क्या बताता है first law हमें ये बताता है कि जब भी कोई unbalanced force किसी body पे act करता है unbalanced force किसी body पे act करता है तो वो motion produce करता है ठीक है second law हमें ये बताता है कि जितना जादा momentum होगा momentum का मतलब आप थोड़ी सी बात हम momentum पे कर लेते हैं p is equals to mv momentum वो property है body के जिसमें अगर कोई body में mass है velocity है तो उसके पास अपना momentum होगा if i say this is a truck ठीक है it have a mass it have a mass moving with velocity v ठीक है इसका mass 100 kg है moving with 10 meter per second ठीक है तो इसमें क्या करोगे p is equals to mv 100 into 10 100 into 10 1000 ठीक है इसका momentum कितना हो गया 1000 ठीक है kg पर kg meter per second kg meter per second इसको हम लिख लेंगे ठीक है तो यह मैं एक कार ले लेता हूं जिसका mass जो है वह 100 है mass ले ले लेता हूं 10 kg है और यह velocity चल रही है 2 meter per second से जिसका momentum क्या हो जाएगा 20 meter per second तो जिस body के पास mass है ठीक है जिस body के पास mass है वह body पास momentum होगा और हमने पढ़ा है force is equals to delta P by delta T भी हमने पढ़ा है तो इस formula का मतलब क्या है कि हम force को मतलब momentum को कम कर सकते है time को बढ़ा के inversely proportional force जो होगा force जो होगा वह directly proportional है momentum के delta P के जितना ज्यादा momentum जितना ज्यादा force लगाओगे उतना momentum produce होगा और F inversely proportional है delta T के तो जितना ज्यादा time बढ़ाओगे उतना कम force किसी भी body पे लगेगा ठीक है जैसे कि एक baller होता है अपने ball को catch करता है जब उपर से कोई ball नीचे तरफ गिर रहा होता है उसे catch कर रहा होता है तो हम क्या देखते हैं वह अपने हाथ को ऊपर से नीचे की तरफ धीरे धीरे करके लाता है तो जिससे क्या हुआ मॉमेंटम हो उसके पास मास है वेलोसिटी भी है तो उसके time को थोड़ा सा increase करता है वो उसके time को increase करता है time को increase करने से क्या होता है उस ball का momentum है उस ball का जो moment force है वो कम हो जाता है वो क्या होता है कम हो ठीक है तो यह बात आपको clear होगी मेरे ख्याल से ठीक है अब हम देखते हैं mathematical formulation of the second law of motion यहां देखिए जैसे कि मैंने आप लोग को बताया कि there is a body a moving with velocity v and have mass m यहां से वो यहां तब पहुंचता है ठीक है a body तो यहां पे इसके जो velocity होगी वो initial velocity m u होगी और final velocity m v होगी ठीक है तो हम क्या करते है rate of change of momentum is equals to m v minus m u यह मैंने आपको इभी करके दिखाया है तो आपको last में देखने को जो मिलेगा वो यह मिलेगा k m a k की unit क्या हो जाएगी one हम ले सकते है proportionality of constant हम बोलते है इसको ठीक है तो यह एक तरीका है यह एक तरीका है mathematical तरीके से force second law of motion को derive करने का यह important है यह आ सकता है एक्जाम में कभी भी ठीक है कहीं से भी आ सकता है किसी वे में भी आ सकता है ठीक है तो इसको serious ले और यहां पर आप देख रहे हैं force की unit क्या हो जाएगी newton यह इसकी SI unit होगी और इसकी CGS unit क्या होगी dine CGS unit क्या होगी dine ठीक है तो यह याद रखीगा ठीक है यह था second law of motion ठ ठीक है तो second law of motion दो चीजों से है momentum the rate of change of momentum is directly proportional to the force applied directly proportional to the force applied ठीक है तो यहाँ पर आपकर देखेंगे यहाँ पर यह फॉणा लिखते है Ft is equals to mv minus mu, तो यहां पर आप कह सकते हो, that is when force is zero, अगर force zero हो जाता है, ठीक है, अगर force zero हो जाता हो, तो क्या होगा, अगर मैं ले लेता हूँ, force को अगर मैं zero कर दूं, force को अगर मैं zero कर दूं, तो क्या होगा, f into t mv minus mu, तो यह जो constant term है, जिरो हो जाएगा, यहां पर हम common लेके mv minus u लिख सकते हैं, तो यह m भी इधर जाएगा, तो m भी zero हो जाएगा, तो m zero हो जाएगा, तो v minus u is equals to zero, और v is equals to u, मतलब अगर किसी body पे force नहीं लग रहा है, तो उसकी initial velocity भी और final velocity दोनों ह सेम रही, अगर किसी body पे, external force, force का यहां मतलब है, external, अगर किसी body पे force नहीं लग रही है, it means that, it means that, कि उसकी initial velocity, उसके final velocity के equal होगी, मतलब कि वो uniform velocity से चलेगा, मतलब कि वो uniform velocity से चलेगा, throughout the time, ठीक है, और अगर u zero होता है, मतलब कोई body rest पे है, तो वो v भी zero होगा, उसका सीधी सी बात है, an object will remain at rest, according to the first law, ठीक है, ठीक है, I hope so, यह clear होगा, अगर force zero होगा, तो इसकी initial velocity, final velocity के equal होगी, और uniform velocity से चलेगा, अगर उसकी initial velocity zero है, तो वो body हमेशा rest पे ही रहेगी, ठीक है अब हम जो देखेंगे, वो देखते हैं, third law of motion, ठीक है, इस lecture में हम यही दो law के बारे में discuss करेंगे, next lecture में हम पूरा video हमारा conservation of momentum पे होगा, conservation of momentum पे होगा, जो कि बहुत important है, ठीक है, इसको बहुत देहान सुनेगा, यह आपके higher classes में भी इसका use करना है, इससे numerical solve करने के लिए बहुत important है, third law of motion, देखें, Newton के दो law तो हमें देख लिए, पहला law क्या देखा, कि अगर कोई body rest में है, तो rest में रहना चाहेगी, motion में है, तो motion में रहना चाहेगी, due to the law of, first law of Newton, due to the inertia, property of a body, second law में देखा, कि अगर कोई rate, momentum का rate change हो रहा है, तो उसके force की value change होगी, अगर आप force ज्यादा लगा रहे तो उसकी momentum ज्यादा होगी, ठीक है, और उसको कम करने के लिए, उसको कम करने के लिए हम time elapse ज्यादा कर देंगे, third law of motion में क्या कहते है, third law of motion में कहते है, everybody have an equal, पहली बाद, and opposite, ठीक है, यह ध्यान रखिएगा, equal and opposite, everybody have an equal and opposite action, and reaction, ध्यान रखिएगा, मैंने जो लिख रहा हूँ, बहुत ध्यान सुनियेगा, मैंने कहा, everybody have an equal and opposite, action and reaction, on different bodies, on different bodies, action किसी और body पे होगा, reaction किसी और body पे होगा, यह ध्यान रखिएगा, यह कभी नहीं होगा, कि action भी same body पे है, और reaction भी same body पे है, ऐसा कभी नहीं होगा, ठीक है, जैसे कि मांगे चलिए, यह एक now है, ठीक है, यह पानी में है, यहाँ पे मैं खड़ा हूँ, और मैं यहाँ से मैं jump करना है मेरे को, यहाँ से मुझे jump करना है, तो मैंने force किस पे लगाया, फोर्स मैंने action इस पे दिया, इस board पे दिया, ठीक है, तो action मेरा किस तरफ है, ठीक है, action मुझे आगे की तरफ करना है, ठीक है, reaction किस तरफ हो रहा है, पीछे की तरफ, action किस तरफ मैंने किया आगे की तरफ जितना मैं आगे जाओंगा उतना ही ये boat पीछे जाएगी अब छुड़ा example लेता है ये तो बात होगा action और reaction की action मैंने आगे लगाया reaction आपका पीछे हुआ वो भी equal magnitude का मतलब जितना मैं आगे जाओंगा तरफ दो उतना ही ये पीछे जाएगा ये तो बात होगा ये action reaction की अब ये एक body पे या दूसरे body पे लगता है दोनों ही action एक body पे होगा ये action दूसरी body पे होगा जैसे की मांगे चलिए कि ये मेरी gun है ठीक है ये मेरी gun है यहाँ से bullet निकली यहाँ से bullet निकली और मैंने यहाँ से अपने finger से इसको पकड़ा है ठीक है तो bullet जो है bullet ने action दिखाया पीछे की तरफ आगी की तरफ बुलेट ने action दिखाया आगी की तरफ और इस body पे नहीं ठीक है मेरे हाथ पे reaction इस तरफ होगा उल्टी तरफ ठीक है तो हमेशे ध्यान रखेगा third love motion एक system की तरह है system की तरह है ठीक है तो bullet पे जो लगा action वो आगे की तरफ था और मेरे हाथ पे reaction हुआ जो की पीछे की तरफ था जो की पीछे की तरफ था तो यह ध्यान रखेगा everybody have an equal and opposite action and reaction on different bodies on different bodies अब यहाँ equal का मतलब क्या है जैसे कि मांगे चलिए यह earth है ठीक है earth के उपर एक mass रखा हुआ है m ठीक है earth के उपर नहीं कहुँगा मैं यहाँ पे एक earth है एक earth है और यहाँ पे प्लेट रखी हो जिसके उपर mass रखा हुआ है m यह m लगाएगा इस earth पे एक force ठीक है इस mass ने earth पे लगाया है एक mg का force और यह earth जो है reaction force लगाएगी इस mass के उपर इस mass के उपर mg का ठीक है तो यह equal and opposite जैसे कि all force ठीक है gravitational force हो गया electrostatic force हो गया यह जितने भी force है यह एक pair में आते है और यह pair law है third law of motion को हम कह भी सकते है कि pair pair law यह हमेशा pair में आता है तो mg का इसके इधर यह mg का इधर लेकिन देखो mass अर्थ पे लगा रहा है और reaction अर्थ पे हो रहा है reaction अर्थ दे रहा है और action mass दे रहा है तो यह action and reaction pair है यह action and reaction pair है on different bodies ठीक है I hope so मैं clear कर चुका हूं यह और doubt नहीं होना चाहिए अज़ों होता है तो please मुझे बताए तो परावा the first two laws of motion tell us how an applied force how an applied force changes the motion and provide us with the method of determining the force the third law of motion state that when one object exert a force on another object the second object instantaneously exert a force back on the first ठीक है these two forces are always equal in magnitude but opposite in direction these forces act on different object यह important है यह ध्यान रखिएगा act on different object and never be on the same object object जिस पे action हो रहा है उस पे कभी भी reaction नहीं होगा second object पे होगा reaction in the game of football sometimes we while looking at the football trying to kick it with a greater force collide with a player of the opposite team both feel hurt because each applies a force to the other आप लोगो खेलते पे होगा तब भी देखा होगा जोन तरफ से नुसरे डॉड़ के आ रहे हैं और चोट लगती और दोनों को लगती क्यूंकि दोनों नहीं एक दूसरे रूपर force apply किया है ठीक है ठीक है यह recalling of the gun है इसको हम लोग रॉक लिगे नाम से भी जाता है conservation of momentum में हम यह चीज़ देखेंगे ठीक है ये frər gorge hai fos on the bullet ठीक है बुरेट की तरफ यह जो बुलेट निकल रही है यह afterward force है और gun पे लगी है recoil तो यह देखो action किस पे हो रहा है bullet पे reaction किस पे हो रहा है gun पे action किस पे है bullet पे reaction किस पे gun ठीक है ठीक है bis Mira how clear हो गया उख आपको यह चीज action and reaction pair ठीक है तो यह जो है यह एक सिस्टम है एक्षन आपने इस तरफ लगाया रियक्षन आपका पीछे की तरफ गए ठीक है ठीक है I hope तो यह चीज़ आपको क्लियर होगी ठीक है तो यह जो टॉपिक है Newton 1st, 2nd law, Newton 3rd law यह आई होप सो क्लियर हो गया गा इन दे नेक्स्ट वीडियो आई विल टेक कंसर्वेशन आफ मोमेंटम जिसमें आपको Newton 3rd law Newton 1st law, Newton 2nd law तीनो का कॉंबिनेशन आएगा ठीक है? यह ध्यान रखियेगा थैंक यू सो मच